सो हे गाइस, कैसे आप सब लोग? आई होप कैसा लग जाए बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस, मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. सो आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम कवर अप करने वाले हैं कि किस टाइप से हम एक 3D text बना सकते हैं Photoshop के अंदर। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपन यहाँ पे एक टेक्स्ट लेयर क्रिएट करते हैं जिसके अंदर अपन लिख लेते हैं अभी के लिए जस्ट टेक्स्ट, राइट। और मैं इसको एक बड़ा कर लेता हूँ साइज इसका। It's looking nice. और यहाँ पे अपन इसको कर देंगे convert smart object. Now smart object बनाने का मेरा पर्पस इतना है क्योंकि अपन इसको 3D बनाएंगे तो इसको डिस्टॉर्शन वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें होंगी, सो दैट इसकी क्वालिटी ख़राब ना हो। और अगर हमें कुछ चेंजेस भी करना, लाइक, uh, मेरे को टेक्स्ट नहीं लिखना है, मेरे को मनीष लिखना है, I can just double tap and यहाँ पर अपना जो है मनीष लिख करके कर सकता हूँ। थोड़ा सा जूम आउट करते हैं और ये फ्रेम से बाहर जा रहा है तो इसको फ्रेम के अंदर ले आते हैं अराउंड इतना, और ऊपर से भी हल्का सा कर लेते हैं, राइट। सो इस टाइप से अपन करके कंट्रोल एस करेंगे तो आपके पास में यहाँ पे सेव हो जाएगा और आपका यहाँ पे टेक्स्ट अपडेट हो जाएगा। तो हर बार अपने को नई चीज़ करने के लिए कुछ नया चीज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिंपली अपने को डबल क्लिक करना और आपके पास में जो आपकी जो चेंजेस है चेंजेस कीजिए और उसके बाद में आपके पास ये रेडी हो जाएगी। ओके, सो अब स्टार्ट करते हैं इसको अपन। फिर अब, अ, 3D बनाने के लिए पहले तो पहला नंबर स्टेप है स्मार्ट ऑब्जेक्ट बनाना, जो कि हमने बना लिया है। उसके बाद हम करेंगे कंट्रोल टी और राइट क्लिक करेंगे। उसके बाद जाएंगे हम सीधा पर्सपेक्टिव के अंदर और फिर बाद में डिस्टॉर्ट के अंदर जाएंगे। ठीक है, पहले पर्सपेक्टिव में चलते हैं। पर्सपेक्टिव में अब किस टाइप को आपको कर्व करना है, लेट्स से मुझे अभी जो है ऐसा रखना है कि हमारा जो फ्रंट फेस है वो यहाँ पर कुछ इस टाइप से थोड़ा तिरछा रहेगा और बाकी 3D जो है इस पीछे की तरफ में रहेगा, राइट। तो आपके पास में एक 3D मैप होना चाहिए कि किस टाइप से आपका जो 3D है वो दिखना चाहिए। सो, मेरा कुछ इस टाइप से दिखना चाहिए। और अब चलेंगे डिस्टॉर्ट में, बिकॉज डिस्टॉर्ट इंपॉर्टेंट है। डिस्टॉर्ट के साथ में आप जो है काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हो। जहाँ पर आपको लगे कि हाँ मेरे को इतना चाहिए तो आप डिस्टॉर्ट के साथ में इसको सेट कर सकते हो, राइट। हल्का सा इसको यहाँ सेट करते हैं और यहाँ से भी हल्का थोड़ा सीधा कर लेते हैं इसको, थोड़ा सा सही करते हैं और यहाँ पर भी थोड़ा सा सही कर लेते हैं। ठीक है, कुछ इतना जो है मुझे चाहिए मेरा जो, अ, टेक्स्ट है उसमें अराउंड दिस, राइट। ये एकदम परफेक्ट है, जहाँ पर मेरे को चाहिए था बिल्कुल ये वहीं पर ही है। ठीक है, सो ये हो गया अपना परफेक्टली डन। तो ये हो गया अपना, अगर अपने को टेक्स्ट सिर्फ टेक्स्ट दिखाना है थोड़ा, अ, टेढ़ा हुआ हुआ तो आप ऐसे कर सकते हो। लेकिन अब हमें बात करनी है 3D बनाने की कि 3D कैसे करें। सो 3D करने के लिए काफ़ी सारे लोग काफ़ी अलग अलग टेक्निक्स बताते हैं कि आपको बताएंगे कि आप जो है पेन टूल से सेलेक्ट करके आप बना सकते हो, बिल्कुल बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। लेकिन हर बार टेक्स्ट चेंज हुआ तो आपके वो जो सिलेक्शंस बनाए थे वो हर बार वो चेंज होंगे, राइट। बट मैं आज आपको एक ऐसा मेथड बता रहा हूँ जिससे कि आप जो है बड़े आराम से आपकी जो है बना सकते हो। और इसके अंदर आपको अगर टेक्स्ट चेंज भी हो जाएगा तो आपको और कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो क्या है, सिंपली जाना आपको एफएक्स के अंदर, देन जाना है ड्रॉप शेडो। ड्रॉप शेडो एक ऐसी चीज़ है जिससे कि आप कुछ भी क्रिएट कर सकते हो ऐसे थ्री डी में। मैं एक बार डिलीट कर लेता हूँ सारी ड्रॉप शेडोज़ को, <coughs> सॉरी कैंसिल करते हैं, वापस चलता हूँ एफएक्स के अंदर ड्रॉप शेडो, राइट। सारी ड्रॉप शेडोज़ को जो है अपन डिलीट कर लेते हैं सिवाय एक के। सो ये आ गए अपना एक में। अब इसके अंदर देख लीजिए क्या क्या सेटिंग्स रखनी है। ब्लेंड मोड आपको रख लेना है नॉर्मल, कलर आप जो भी आपका रखना चाहे मैं रख सकता हूँ। तो मैं इसको हल्का सा एक डार्क ब्लूइश काइंड ऑफ में लेके चलते हैं अपन, हल्का सा इसको, राइट, हल्का सा लाइट में भी चलते हैं अराउंड दिस, ये ज़्यादा सही लग रहा है। तो इसको करके देन क्लिक करते हैं ओके। और इसके बाद में ओपेसिटी आपको फुल रखनी है, एंगल आपको डिसाइड करना पड़ेगा। अब लेट्स से हमारे पास में अगर ये हमारी जो इमेज है वो अगर हमारा जो मेन जो टेक्स्ट है वो अगर इस टाइप से लिखा हुआ है तो हमारा जो इसका जो पीछे का थ्री डी बनेगा वो किस टाइप में बनेगा, पीछे की टाइप में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डिस्टेंस जो है पहले तो कर लेना है इतना कम कि एकदम ये साथ में लगे, like this, around around ten कर लीजिएगा पहला पहला आपको करना है टेन। अच्छा, अभी मेरा कैनवस का साइज बहुत बड़ा है इसीलिए मैं टेन रख रहा हूँ। आप जो है टू रख सकते हैं, फोर, ऐसे टू से स्टार्ट कर सकते हैं या वन से स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। मैं टेन से स्टार्ट कर रहा हूँ। <coughs> देन उसके बाद अपन यहाँ पे क्या करेंगे, डिस्टेंस इंक्रीज करते हैं या थोड़ा कम करते हैं, टेन ही रखते हैं, सही लग रहा है टेन ही, ठीक है। Size zero, spread zero, noise zero, contour simple जो पहला वाला ही होता है, ठीक है। एंड देन उसके बाद में यूज ग्लोबल लाइट, इसको चेक बॉक्स लगा लेना, नहीं लगाओगे तो क्या इशू आएगा अभी पता चल जाएगा, ठीक है। फिर आपको क्लिक करना है इस प्लस पे, प्लस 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 प्लस, ऐसे जितनी बार आप प्लस कर सकते हो। अब सी, अब यहाँ पे डिसेबल हो गया, इसका मतलब इससे ज़्यादा प्लस नहीं कर सकते हो। तो मैक्स ये टेन होता है तो टेन के टेन आपको लगा लेना है। और पहले वाले पे रखना है डिस्टेंस टेन, फिर सेकंड पे चले जाना है डिस्टेंस डबल ट्वेंटी, फिर उतना ही बढ़ा देना जितना पिछले बार में बढ़ाया। तो पिछले बार टेन से ट्वेंटी गए थे तो इस बार ट्वेंटी से thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety and hundred. So अब देखिए हमने सिर्फ एक ड्रॉप शेडो का यूज़ किया और हमारे पास में एक 3D text रेडी है। अब मैं टेक्स्ट चेंज करना चाह रहा हूँ और ड्रॉप शेडो को मैं बिल्कुल भी चेंज नहीं करूँगा। यहाँ पे देखिएगा, अब यहाँ पर मैंने किया सिंपली मनीष की जगह यहाँ पे लिख लेते हैं सिंपल टेक्स्ट, सेव किया गया मैंने मैंने ड्रॉप शेडोज बिल्कुल चेंजेस नहीं किए, कुछ भी चेंज नहीं किया और आपका बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल एकदम 3D text, राइट। तो ये टाइम सेविंग है, तो आप कैसा भी करना चाहो आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। <coughs> अच्छा, नाउ व्हाट इफ अगर आपको यहाँ पर अभी कम लग रहा है कि ठीक है हमारा 3D इफेक्ट आ रहा है, बहुत बढ़िया लग रहा है, लेकिन ये कम है, ज़्यादा चाहिए, देन क्या, तो यहाँ पर क्या करेंगे, कंट्रोल जे करेंगे इसका और नीचे वाली लेयर को सेलेक्ट करके अपन सिंपली पीछे की तरफ में ले जाएंगे, ठीक है। जहाँ पर आपका ये बिल्कुल परफेक्टली मैच हो जाए वहाँ पर रख लीजिए और आपके पास में ये अब डेप्थ और बढ़ गई है। और इंक्रीज करना है, कुछ नहीं करना है, जस्ट डुप्लीकेट दिस. डुप्लीकेट किया है सबसे नीचे वाली लेयर को, sorry control no no no, सबसे नीचे वाली लेयर को सेलेक्ट किया और जितना आप लेके जाना चाहो आप लेके जा सकते हो, राइट। तो कुछ इतना सही लग रहा है, थोड़ा नीचे ही। सो, इतने इस टाइप से आप जो है आराम से इसका कंप्लीट कर सकते हो। और अब अगर मैंने जो है तीन अलग अलग लेयर्स बना दिए हैं तो अब हो सकता है कि तीनों का अलग अलग चले, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको सिंपल एक पे ही जाना है और यहाँ पर जाके बस आपको लिख देना टेक्स्ट, सेव करोगे, सारी की सारी लेयर्स ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएंगी, राइट। सो ये एक तरीका है स्मार्ट ऑब्जेक्ट्स और ड्रॉप शेडो को यूज़ करके आप किसी भी 3D text को बनाने में आप आराम से जो इसको क्रिएट कर सकते हो। सो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और काफ़ी अच्छा। अच्छा, एक चीज़ अपन रह चुका है, अच्छा क्या रहा क्या है यहाँ पर अगर हम देखें, हमने पहले बोला था कि यहाँ पर आपको यूज़ ग्लोबल लाइट का टिक लगाना है। क्यों लगाना है ये यूज़ ग्लोबल लाइट का टिक? लेट्स से हमारे पास में अभी के लिए जो है आ, कुछ इस टाइप से हमारा जो है 3D text बन रहा था, लेकिन अब हमारा क्लाइंट का बोला कि भाई 3D text ऐसा ना बने, ऐसा ऊपर से नीचे की तरफ में बने। तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना, हर ड्रॉप शेडो पे जाकर आपको एंगल चेंज करना पड़ेगा, राइट। तो उसमें क्या होगा, अभी देखिए क्योंकि यूज ग्लोबल लाइट चेक्ड है तो आपको हर ड्रॉप शेडो पे नहीं जाना पड़ेगा, सिर्फ एक पे चेंज करोगे, किसी भी एक पे चेंज कर दो, सारी की सारी अपने आप ऑटोमेटिक चेंज हो जाएंगी। सी, सो ये तरीका है जिससे कि आप जो है आपका, सॉरी, ये तरीका है जिससे कि आप अपना एंगल जो है चेंज कर सकते हो with using global, use global light, right. So ये तरीका है किसी भी 3D text को बनाने in Photoshop. So I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी, अगर अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।